अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर कीजेगा मेरे चैनल पर नहीं हो इसे सब्सक्राइब कीजेगा तो चलिए बिना देरी की वीडियो को शुरू करते हैं लेट्स गेट स्टारेट अगर आपके पास इस तरह का कोई इमेल आया है यूट्यूब की तरब से अगर आपका चैनल मॉनेटाईज है अगर आप नए यूट्यूबर हो या पुराने यूट्यूबर हो अगर आपका चैनल मॉनेटाईज हो चुका है तो यह नीज आपके लिए बहुत ही जरूरी है और इस एनी अपलाई अगर आपने अप्लाई किया है और आपका टैक्स इन्फॉर्मेशन माई 31 माई 2021 के पहले नहीं होता है Google may be required to deduct up to 24% of your total earnings worldwide अगर आप ये टैक्स इन्फॉर्मेशन सब्विट नहीं करते हो तो Google से आप जो भी earning करते हो उसका 24% आपको टैक्स देना ही होगा ये सिर्फ USA के resident को छोड़ कर मतलब USA में चितने भी YouTubers हैं यूज करते हैं जिसका चैनल monetize है उसको छोड़ कर दुनिया में चितने भी YouTubers हैं सब पे 24% लागू होगा टैक्स अगर आपने टैक्स इंफॉर्मेशन 31 माई 2021 के पहले संबी नहीं को ये टैक्स देना पड़ेगा लेकिन एक अच्छी बात अच्छी खबर ये है कि अगर आप इंडियन हो अगर आप इंडिया से YouTube को आपरेट करते हो तो टैक्स बेनेफिट आपको मिल सकता है इस तरह का एक message देखने को मिलेगा important check if additional tax information is required from you all YouTube creators and partners are required to submit tax information to ensure any applicable taxes on your payments are accurate मतलब देखिए यहाँ पे मेरा channel monetized है कोई भी channel हो USA के resident को छोड़कर दुनिया में जो भी है अगर आपका channel monetized हो चुका है तो आपको यह tax देना compulsory है और tax information submit करने की आखरी date मैं आपको बारबाल कह रहा हूँ 31 मई 2021 से पहले आपको tax information submit कर देना है अगर आप यहाँ से notification की और जाओगे तो यहाँ पे देखिए notification में वही message आपको दिखाए देगा ठीक है यह notification में यहाँ से अगर आप learn more पे click करोगे तो आपको यह वाला information दिखाएगा how to submit your tax information तो दोस्तो मैं अगले वीडियो में आपको पूरी detail में बताऊँगा कि आप step by step tax information को कैसे submit कर सकते हो ठीक है आपको गवराने की बिलकुल जरूरत नहीं है और रही बात एक example के तरीके साब समझ दीजिए माल लीजिए किसी creator ने पिछले महिने YouTube से 1000 डॉलर मतलब की for example मान के चलिए 73,000 रुपे कमाए और इस 1000 डॉलर की कुल कमाए में से चैनल ने 100 डॉलर करीब 73,000 रुपे अमेरिकी व्यूवर से जनरेट किये है ये एक option है तो इसकी तीन संभावनाएं हो सकती है अगर creator tax की जानकारी नहीं देता है तो company क्या करती है जैसे ही company ने email ने बताया कि जानकारी ना देने पर दुनिया भर से हुई कमाई से 24 प्रतिशत तक की tax की कटवती की जाएगी ठीक है अगर आप tax की जानकारी नहीं देते हो तो आप overall कितने भी income करती हो जाएगा और मान लिजए 73 ख़़ार की कुल कमाई पर 240 टॉलर करीब 18,000 रुपए tax करूप में काट लिए जाएगे second option तो अगर आप Indian citizen हो तो इसमें आपको एक संधी हुई है इसका आपको tax treaty में लाव मिलेगा इस treaty में final discussion deduction सिर्फ 15% tax देना पड़ेगा मतलब कि सिर्फ 11,000 रुपए का होगा लेकिन आपको tax देना ही होगा तो क्योंकि अमेरिका और भारत की बीच एक ठोट एक tax treaty relationship हुई है जिसको कहते हैं कर संधी संबंद जो अमेरिकी व्यूवर से हुई कमाई के tax में rate को 15% तक कम कर देती है और तीसरे option में देखा जाए creator अगर tax की जानकारी देता है और संधी लाप के योगे नहीं है इस थिति में final deduction 30% करीब 2200 रुपए का होगा ये सिर्फ उन लोगों के लिए है जिनका views अमेरिका के views से आता है मतलब अमेरिकन व्यूवर अगर आप कोई मान लिजाए ऐसे चैनल चलाते हैं जो आपके viewers अधिकतर अमेरिका के हैं अगर उस अमेरिकन state से आपका revenue generate होता है तो उस पे आपको tax देना पड़ेगा दोस्तो ये रही छोटा सा एक summarize अगर वीडियो पसंद आई हो तो इससे like कीजेगा मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो इससे subscribe करके bell icon को press कीजेगा और next video में मैं आपको बताऊंगा tax information को step by step एकदम आसानी से कैसे submit कर सकते हो तो वीडियो को बिल्कुल miss मत कीजेगा चैनल को जरूर से जरूर सबस्क्राइब कीजेए ताकि अब कोई भी वीडियो मिस ना कर पाए अभी के लिए फिलाल इतना ही मिलते है किसी next video में तक तक के लिए bye bye thanks for watching